Hello everyone, welcome to Study Glows. मेरा नाम है डॉक्टर सरिता। दोस्तों, आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी के बारे में चर्चा करेंगे। ये थ्योरी है Thorndike's theory of learning. Thorndike की लर्निंग थ्योरी के बारे में हम लोग बात करेंगे। इससे पहले भी हम चाइल्ड साइकोलॉजी के ऊपर कुछ थ्योरी के बारे में बात कर चुके हैं, जैसे जीन पियाजे की थ्योरी के बारे में हम पढ़ चुके हैं, पावलोव की थ्योरी पढ़ चुके हैं, कोहलबर्ग की थ्योरी के बारे में पढ़ चुके हैं। उसी सीरीज़ की ये एक और थ्योरी मैं लेकर आप लोगों के लिए लाई हूँ। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरी है ये thorndyke की थ्योरी। इसके बहुत सारे नाम हैं, क्या क्या नाम है उसके बारे में भी मैं आपको बताती चली जाऊँगी। तो फिलहाल हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ कुछ एक्सपेरिमेंट है, उस एक्सपेरिमेंट के मीडियम से इसको एक्सप्लेन किया गया है। तो सबसे पहले बता दूं कि thorndyke ने अपना ये सिद्धांत जो है ये 1913 में दिया था। 1913 में उन्होंने ये सिद्धांत दिया था और लर्निंग के क्षेत्र में बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और thorndyke ऐसा मानते थे कि जितना भी रिस्पॉन्स होता है, कोई ना कोई रिस्पॉन्स के पीछे एक स्टिमुलस का हाथ होता है, यानी कि प्रतिक्रिया दिलवाने के लिए कोई ना कोई ऐसा टूल, कोई ना कोई ऐसा उद्देश्य होता है, कोई ऐसा स्टिमुलस होता है, उद्दीपक होता है, जिसकी वजह से व्यक्ति या जो भी लिविंग है वो रिस्पॉन्स करता है। तो thorndyke की ये मान्यता बिल्कुल ध्यान में हमें रखना है कि कोई भी अनुक्रिया हो रही है, यानी कोई भी रिस्पॉन्स हो रहा है, तो रिस्पॉन्स करने के लिए पहले हमारे पास कोई एम ज़रूर रहेगा, कोई उद्दीपक रहेगा, कोई उत्तेजना ज़रूर रहेगी। तो जब भी उत्तेजना रहेगा, जब भी उद्दीपक रहेगा, तब जाकर अनुक्रिया हो पाएगी, यानी कि रिस्पॉन्स हमें मिल पाएगा। और साथ ही इन्होंने ये बताया है कि सीखने के लिए यानी लर्निंग के बहुत सारे कंडीशन होते हैं, बहुत से ऐसे तत्व होते हैं, ये सारे तत्व मिलकर उत्तेजना का कार्य करते हैं, उत्तेजना बढ़ाते हैं। और जब उत्तेजना बढ़ जाती है और तब जाके परिणाम निकलता है, यानी कि उद्दीपन प्राणी पर अपना प्रभाव डालते हैं, जिससे कि परिणाम स्वरूप प्राणी एक विशेष प्रकार का रिस्पॉन्स देता है। यानी जो भी उद्दीपक होता है, यानी स्टिमुलस एजेंट जो भी रहेगा, वो अपना प्रभाव डालता है व्यक्ति के ऊपर और उससे प्रभावित होकर व्यक्ति कोई ना कोई रिस्पॉन्स करेगा, यानी उसके रिजल्ट के तौर पे वो रिस्पॉन्स करेगा। और इस तरीके से जो उद्दीपक है और जो रिस्पॉन्स है, यानी जो स्टिमुलस है और रिस्पॉन्स, यानी जो आपका उद्दीपक है और अनुक्रिया है, इनके बीच में एक संबंध होता है, इसे ही, और ये कंटिन्यू संबंध बना हुआ रहता है, इसीलिए इसे सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत भी कहा जाता है और इसे उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत भी कहा जाता है, यानी कि स्टिमुलस और रिस्पॉन्स का सिद्धांत भी इसको कहा जाता है। और भी कुछ नाम से इसको जाना जाता है, इसके बारे में भी हम डिटेल से बात करेंगे।
और इस थ्योरी से रिलेटेड दो नाम याद रखने तो और ज़्यादा ज़रूरी हैं। इसको देखिए संबंधवाद भी कहा जाता है। संबंधवाद क्यों कहा जाता है? क्योंकि स्टिमुलस और रिस्पॉन्स दोनों के बीच में एक रिलेशन है। साथ ही इसे हर्ष और दुख का भी सिद्धांत कहा जाता है, प्लेजर और पेन प्रिंसिपल भी कहते हैं। और सबसे ज़्यादा important trial and error principle, प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत भी इसको कहा जाता है। इसी के ऊपर यानी खास करके जो ट्रायल एंड एरर प्रिंसिपल है इसके एक्सप्लेनेशन भी हम लोग पढ़ेंगे। यहाँ आप देख सकते हो कि एक कैट है जो कि केज में है। या आप देख रहे हैं कि यहाँ कैट है और यहाँ पे एक केज में ये बंद है और साथ ही यहाँ पे बगल में इसके सामने एक फिश रखी हुई है। तो अब हम लोग इस एक्सपेरिमेंट के बारे में भी एक्सप्लेन करेंगे। उससे पहले थोड़ी सी और जानकारी मैं आपको दे दूं कि कोई भी प्राणी के लिए कोई लक्ष्य जो है वहाँ तक पहुँचने के लिए बहुत ज़्यादा कोशिश करनी पड़ती है। हम सब जानते हैं कि अगर हमने कोई एम डिसाइड किया है तो वहाँ तक जाने के लिए हमें कोशिश करनी होगी और इसके लिए समय भी बहुत ज़्यादा लगेगा। और बार बार जब हम कोशिश करते हैं तो एक टाइम ऐसा आता है कि हमें रिजल्ट मिलता है, हम सफल भी होते हैं और ये जो प्रोसेस है ये चलता रहता है। तो यानी कि एक टाइम ऐसा होता है कि हम सफल होते हैं और एक टाइम हम असफल भी होते हैं। तो जो वो सारी क्रियाएं जिससे हम असफल हो रहे हैं, जो व्यर्थ की है, उसको हम क्या करते हैं, छोड़ते चले जाते हैं। यानी कि जब भी हम कोशिश करते हैं तो उस चीज़ को, जो भी हमारे एरर होते हैं उन एरर को हम छोड़ते चले जाते हैं। और अंत में एक ऐसी स्थिति आ जाती है जब व्यक्ति हर बार के प्रयास के साथ साथ उसकी जो पुरानी एरर या त्रुटियां थी उसकी संख्या भी कम हो जाती है। यानी कि कोई चीज़ लर्न करने के लिए हम लोग बार बार जो गलती कर रहे थे, अब एक टाइम आता है कि अब वो गलती क्या हो जाती है, कम होती चली जाती है और हम लक्ष्य को प्राप्त कर लेते हैं, वो भी कम समय में। तो ये आपका ट्रायल एंड एरर वाली बात को बता रहा है कि लर्न करते हैं हम लोग बार बार कोशिश करके, फिर हमसे गलतियां होती है और एक टाइम ऐसा आता है कि बार बार कोशिश करने में ये एरर की संख्या कम होती जाती है और फाइनली हमें सफलता मिल जाती है। इसके लिए thorndyke ने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए हैं और इस एक्सपेरिमेंट से इन्होंने बताना चाहा है अपने नियमों को। तो चलिए हम सबसे पहले thorndyke का ये जो कैट वाला और फिश वाला है इस थ्योरी के बारे में जानेंगे। ये आखिर क्या इनका एक्सपेरिमेंट है, इसको हम डिस्कस कर लेते हैं। तो जैसा कि आप लोग इमेज में देख भी पा रहे हो दोस्तों कि एक केज है जिसमें बिल्ली बंद है और सामने यहाँ पर एक मछली है। और इस एक्सपेरिमेंट करने के लिए thorndyke ने बिल्ली के ऊपर खास करके ज़्यादा प्रयोग किए हैं। तो अपने इस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने एक भूखी बिल्ली को एक जालीदार बॉक्स में बंद कर दिया है और इस पिंजड़े का दरवाज़ा इस तरीके से उन्होंने लगाया है कि उसकी जो चटकनी या कुंडी है वो दबने पर दरवाज़ा खुल जाता है। यानी कि जो कुंडी है वो कुछ अंदर में लगाया है कि अगर बिल्ली का पैर उस पर पड़ता है तो वो दरवाज़ा खुल जाएगा। और इस पिंजड़े के बाहर जो मछली का टुकड़ा है वो एक प्लेट के ऊपर रखा हुआ है, आप इमेज में देख पा रहे हैं। और ये जो मछली का टुकड़ा है ये पिंजड़े की जाली से दिखाई भी दे रहा है, यानी कि जो बिल्ली है वो इस मछली को देख भी पा रही है। और बिल्ली कैसी है, बिल्ली भूखी है और मछली का टुकड़ा एक तरीके से उसका एम है, यानी मछली का टुकड़ा जो है ये उद्दीपक है, ये स्टिमुलस है, ये जो बिल्ली है उसको रिस्पॉन्स करने के लिए वो बल देगा कि बिल्ली जो है रिस्पॉन्स करे, क्योंकि बिल्ली भूखी है। और बिल्ली का एम क्या हो गया, मछली हो गई। तो मछली क्या हो गई, मछली स्टिमुलस हो गई, ये उद्दीपन हो गया। और बिल्ली क्या है, ये अनुक्रिया करेगी, ये वो प्राणी है जो अनुक्रिया करेगी, जो रिस्पॉन्स करेगी। तो अब मछली और बिल्ली के बीच में एक संबंध बनता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो अब इसमें क्या है कि भूखी बिल्ली जो है इस मछली को देख के बहुत ज़्यादा बेचैन हो जाएगी और उसको खाने के लिए वो बार बार अब प्रक्रिया करना स्टार्ट कर देगी, यानी वो पिंजड़े में दाएं बाएं घूमती रहेगी ताकि कैसे भी ये पिंजड़ा खुले और बिल्ली बाहर निकलकर उस मछली को खा ले। अब चूंकि इस बिल्ली को तो पता नहीं है कि पिंजड़े की कंडीशन क्या है, अंदर की स्थिति क्या है और कहाँ से कुंडी खुलेगा, इसीलिए जो बिल्ली है ये बेचैन होकर इधर उधर अपने पैर मारेगी और एक टाइम ऐसा आएगा कि दरवाजे के पास लगी हुई जो कुंडी है वो इसके धक्के लगने से या पैर लगने से वो संयोगवश बाई चांस वो चटकनी जो है वो खुल जाएगी। और जैसे ही वो चटकनी, वो लॉक जो है दबेगा और वो खुल जाएगी तो दरवाज़ा भी ओपन हो जाएगा और ऐसे में बिल्ली बाहर आएगी और उस मछली के टुकड़े को खा लेगी और तब जाके उसका एम पूरा हो पाएगा, वो शांत हो पाएगी। और इस प्रयोग की वजह से हमने देखा कि बिल्ली ने रिस्पॉन्स किया क्योंकि उसके सामने स्टिमुलस था, तो स्टिमुलस जो है वो रिस्पॉन्स करने के लिए जिम्मेदार बन जाता है, यानी स्टिमुलस में वो चीज़ें होती हैं, वो कैरेक्टर होता है जो कि प्राणी को रिस्पॉन्स करने के लिए उकसाएगा। तो ऐसा प्रयोग बिल्ली के ऊपर कई बार दोहराया गया और हर बार बिल्ली बिना कोई त्रुटि किए वो प्रयास करने लगी, क्योंकि पहले शुरुआत में उसको पिंजड़े की कंडीशन तो पता नहीं थी, लेकिन उसने बार बार कोशिश की और एक बार उसका दरवाज़ा भी खुल गया। तो अब वो धीरे धीरे चीज़ों को समझने लगी और पहले की तरह जो मिस्टेक वो कर रही थी अब उस मिस्टेक को वो अवॉइड करना शुरू कर दी। तो इस तरीके से बार बार बिल्ली बिना किसी त्रुटि के, बिना किसी एरर के वो प्रयास करने लगी और दरवाज़ा खोलने में वो सफल हो गई। तो इस तरीके से जो उत्तेजक है यानी कि जो स्टिमुलस है मछली, और जो प्रतिक्रिया है यानी कि जो बिल्ली है जो रिस्पॉन्स कर रही है, इनके बीच में एक रिलेशन स्थापित हो जाता है और बिल्ली पिंजड़े का दरवाज़ा खोलना सीख जाती है। तो यहाँ पर thorndyke ये कहना चाहते हैं, भूल और प्रयास का नियम इन्होंने बताया है कि भूल वंश वो इधर उधर घूम रही है, लेकिन बार बार प्रयास करने से फाइनली पिंजड़ा जो है वो खुल जा रहा है और बिल्ली जो है अपनी भूख को मिटा ले रही है। और इस तरीके से बिल्ली ने सीख लिया है, बिल्ली ने पिंजड़ा खोलना सीख लिया है। तो thorndyke ये कह रहे हैं कि अगर हम भी बार बार प्रयास करते हैं, हमारे सामने कोई स्टिमुलस है, कोई एम है, कोई ऐसी चीज़ है जो हमें उकसा रही है रिस्पॉन्स करने के लिए, तो अगर हम उसकी बार बार कोशिश कर रहे हैं तो जो त्रुटि करने का संख्या है, यानी कि जो हम एरर कर रहे हैं, इस एरर की संख्या कम होती जाती है और फाइनली हम लोगों को क्या होता है, सफलता मिल जाती है और एक लर्निंग हो जाती है, यानी कि कोई चीज़ प्राणी के द्वारा सीख लिया जाता है। तो यहाँ पर आप देख भी सक रहे हैं कि जो thorndyke है, जिन्हें जो कि एफर्ट और एरर थ्योरी के फादर कहलाते हैं, इन्होंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए। यहाँ पर आप देख सकते हैं the use of locking a hunger cat in a cage is also quite popular. यही स्टोरी जो हमने अभी यहाँ पर आप देख सकते हो कि कैट और फिश वाली जो स्टोरी है, ये बहुत ही ज़्यादा दोस्तों इंपॉर्टेंट है। कभी भी अगर आपको thorndyke की थ्योरी आती है तो आपके आंसर का एक्सप्लेनेशन इसी स्टोरी के बेस में ही होगा, तो बिल्कुल इसको ध्यान रखिए। There is a hungry cat in this experiment. बिल्कुल थोड़ा सा मैंने शॉर्टकट में बढ़िया नोट्स लिख दिया है कि पूरी स्टोरी इसमें मालूम चल चुकी है कि there is a hungry cat in this experiment who is locked in a cage. वो पिंजड़े में बंद है। A piece of fish is kept outside the cage. The fish make various effort to get the piece of that fish. In the end the cat is able to open the cage and get the piece of fish. Finally क्या हो रहा है, बहुत सारे एफर्ट लगाने के बाद कैट जो है वो केज ओपन कर ले रही है और उसे फिश का टुकड़ा मिल भी गया है। अब यहाँ पर ये जो थ्योरी है लर्निंग की थ्योरी, लर्निंग की थ्योरी क्यों है, क्योंकि जो कैट है यानी जो प्राणी है, बार बार प्रयास करने के बाद, बार बार के एफर्ट के बाद उसने लर्न कर लिया है कि पिंजड़ा खोला कैसे जाता है। तो अब इसमें जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स निकल के आ रहे हैं उसके बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर जो इम्पोर्टेंस बताया जा रहा है, यानी कि ये जो थ्योरी है thorndyke की, शिक्षा के क्षेत्र में इसका आफ्टर ऑल क्या महत्व है या क्या इम्पोर्टेंट फैक्ट यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो यहाँ कुछ पॉइंट है जिसकी एक्सप्लेनेशन मैं आपको बता देती हूँ कि ये जो थ्योरी है ये बताता है कि बालक पहले की जो गलतियाँ करता है उस गलतियों से जो भी वो एक्सपीरियंस गेन करता है उसके बाद वो अपने व्यवहार में यानी कि अपने जो भी एक्शन है उसको इम्प्रूव करता है। यानी बार बार वो गलतियाँ करता है, उसे एक्सपीरियंस लेता है और बाद में अपने आप को इम्प्रूव करता है। और निरंतर प्रयास का ये है, यानी ये इफेक्ट ऑफ प्रैक्टिस है और लगातार प्रैक्टिस करने के ऊपर ये बता रहा है कि आपको धैर्य रखना होगा और परिश्रम के गुणों के साथ आपका विकास होता है। यानी कि बालक को किसी भी समस्या में घबराने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि निरंतर प्रयास करने की ज़रूरत है। निरंतर प्रयास करने की वजह से एक टाइम ऐसा आएगा कि जब उसको सफलता मिल ही जाएगी। कहने का मतलब ये है कि अगर कोई बालक है, अपने किसी कार्य में बार बार वो असफल हो रहा है, उसको सक्सेस नहीं मिल रहा है, तो जो टीचर है उस टीचर को चाहिए कि वो बार बार विद्यार्थी को प्रोत्साहित करे प्रयास करने के लिए, यानी कि एफर्ट लगाने के लिए प्रोत्साहित करे, क्योंकि एक टाइम आएगा जब सफलता उसको प्राप्त हो ही जाएगी। और ये वो थ्योरी है जिसमें बालक को अपना लक्ष्य तो पता है लेकिन लक्ष्य तक पहुंचा कैसे जाए उसका सही तरीका उसे नहीं पता है, और उस लक्ष्य तक पहुंचने के लिए वो बहुत सारे एफर्ट लगाता है, कई तरीके की कोशिश करता है और तब उसको मालूम चलता है कि यही सही रास्ता है और आत्मनिर्भर हो जाता है, आत्मविश्वास के गुणों का विकास होता है। तो इस जो थ्योरी है इसकी इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसमें आत्मनिर्भरता गेन होती है, साथ ही आत्मविश्वास जो है वो मालूम चलता है। बालक जो है भावी भविष्य में जो भी उसके पास समस्या आ रही है वो खुद ही उस समस्या से लड़ने के लिए अपने आप को तैयार कर ले रहा है, क्योंकि उसको लक्ष्य पता है लेकिन उसको रास्ता नहीं पता है। लेकिन वो बार बार इस थ्योरी के हिसाब से जो भी प्राणी है, जो भी बालक है, उसको बार बार प्रयास करना है और इस सिद्धांत के द्वारा जो बालक है वो आशावादी हो जाता है, वो असफलता में सफलता ढूंढने की कोशिश करता है। और किसी भी तरीके के बड़े हो चाहे मंदबुद्धि बालक हो, सबके लिए ये जो थ्योरी है बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। समस्या का समाधान करने के क्षेत्र में ये बहुत इम्पॉर्टेंट है क्योंकि बार बार कोशिश करने की वजह से समस्या का समाधान हो रहा है। और साथ ही साथ ये जो थ्योरी है, यहाँ एक बात बहुत ज़्यादा ध्यान देना है कि आखिर ये स्ट्रेस कहाँ करती है। ये स्ट्रेस करती है करके सीखना, यानी कि आप खुद करो और खुद सीखो, यानी सेल्फ लर्निंग के लिए ये मोटिवेट करती है। ये थ्योरी जो है बिल्कुल ध्यान में रखना है कि सेल्फ लर्निंग को ये थ्योरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देती है और उसको लर्न करती है। ये थ्योरी बताती है कि अगर स्टिमुलस हमारे पास है तो हम रिस्पॉन्स करेंगे ही करेंगे। साथ ही ये थ्योरी ये भी बताती है कि अगर हम बार बार किसी चीज़ के लिए एफर्ट लगाते हैं, कोशिश करते हैं, तो उस चीज़ में सुधार होगा, यानी कि आदतों का निर्माण होगा, जो हॉबीज़ और हैबिट है उसमें चेंज होगा। बालकों में अगर बुरी आदतें हैं तो वो इम्प्रूव्ड हो जाएगी। और साथ ही ये सिद्धांत ये भी बताता है कि अगर हम किसी चीज़ के लिए प्रयास करते हैं, जैसे कि व्याकरण हो गया, संगीत है, मैथ्स है, इस तरीके के और भी जो सब्जेक्ट हैं, अगर हम उसमें एफर्ट लगाते हैं, लिटरेचर है उसको पढ़ते हैं, तो इस तरीके से ये विषय जो है जो कि बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, उनको भी लर्न करने के लिए ये थ्योरी बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। देखिए, जैसा कि यहाँ पर बताया भी जा रहा है कि स्टूडेंट को मोटिवेट करता है, यानी एजुकेशन में बात करें स्टूडेंट को मोटिवेशन मिलता है कि वो अपने गोल को, अपने पर्पस को पाने के लिए कंटिन्यू मोटिवेट होता रहे, एफर्ट लगाए। एफर्ट और एरर की थ्योरी है ये, यानी गलतियाँ होगी फिर भी हमको एफर्ट लगाना है क्योंकि फाइनली ऐसा होगा कि हम अचीव कर जाएंगे। दूसरा है कि एम्फोसाइज ऑन प्रैक्टिस, ये प्रैक्टिस के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देता है, यानी कि ये वो प्रिंसिपल है जो मोटिवेट करता है स्टूडेंट्स को कि हमें प्रैक्टिस करती रहनी चाहिए, लगातार हमें कोशिश करनी चाहिए। प्रॉब्लम सॉल्विंग है, तो सीधी सी बात है कि कोई भी डिफरेंट टाइप की अगर प्रॉब्लम है तो टीचर उसको अवॉइड नहीं करेगा, उसके लिए टीचर हमेशा हर जगह अवेलेबल तो रहेगा नहीं। अगर कोई बच्चा है, कोई विद्यार्थी है, कोई भी समस्या सामने आ रही है तो टीचर तो हर समय अवेलेबल नहीं रह सकता है। तो बच्चे को एक मोटिवेशन मिलता है इस थ्योरी की मदद से कि वो अपने प्रॉब्लम को खुद से सॉल्व कर पाए।
साथ ही थिंकिंग पावर को डेवलप करता है, यानी कि दिमाग लगाने की जो क्षमता है उसको भी ये डेवलप करता है कि किस तरीके से कोई एक्शन हम करें या फिर कौन कौन सी कोशिश हमें करते रहना चाहिए अपनी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए। इसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट बात है कि thorndyke की ये जो थ्योरी है इसको क्रिटिसिज्म भी बहुत ज़्यादा किया गया, बहुत पॉइंट पे ये क्रिटिसाइज़ हुआ। कहाँ से हुआ, तो सबसे पहले यहाँ देख लीजिए कि जो इसकी लर्निंग प्रोसेस है बहुत ही ज़्यादा स्लो है। हमने देखा क्योंकि एक लंबा समय लग रहा है, बार बार कोशिश करना पड़ रहा है, तो इससे ऐसा मालूम चल रहा है कि टाइम की वेस्टेज हो रही है या फिर बहुत ही स्लो प्रोसेस है ये लर्न करने का। और बार बार कोशिश करने में सडनली हमको अचीवमेंट मिल जाती है, यानी कि सडनली जो हमें चाहिए वो रिज़ल्ट हमें मिल जाता है। तो बार बार कोशिश करना और बहुत लंबा और स्लो प्रोसेस है ये। तो यहाँ दूसरा पॉइंट भी आप देख रहे हैं, it takes a lot of time to show through effort and mistake, यानी एफर्ट और मिस्टेक के थ्रू से लर्न करने के लिए बहुत ही बड़ा लंबा चौड़ा टाइम है, ठीक, क्योंकि आप एफर्ट लगा रहे हैं फिर मिस्टेक लगा रहे हैं, मिस्टेक कर रहे हैं, तो टाइम बहुत ज़्यादा जा रहा है और प्रोसेस भी बहुत ज़्यादा स्लो है। तो एक तो 1 नंबर का पॉइंट आपको ये बता रहा है कि ये प्रोसेस ही लर्निंग की बहुत स्लो है। जो दूसरे नंबर का पॉइंट है वो आपको ये बता रहा है कि इसमें आपको एफर्ट बहुत लगाना पड़ता है और टाइम बहुत वेस्ट होता है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो ये रटने वाली प्रक्रिया है, यानी कि ये थ्योरी जो है वो एम्फोसाइज करती है रोट लर्निंग पे, यानी आपको रटते रहना है, प्रैक्टिस भी करना है साथ ही रटते भी रहना है। तो अगर कोई चीज़ आप याद करना चाह रहे हैं तो आपको नॉन स्टॉप उसको रटते रहना है, तब जाके आपको सफलता मिलेगी। और साथ ही साथ ये जो थ्योरी है ये एम्फोसाइज करती है बोथ पनिशमेंट और रिवार्ड, यानी कि आपको दंड हो गया और प्रोत्साहन हो गया, दोनों को ये बराबरी तौर पे बल देती है। दंड का मतलब है कि आप बार बार कोशिश किए जा रहे हैं, आपको असफलता मिल रही है, तो ये असफलता मिलना भी एक तरीके का पनिशमेंट है। तो बार बार आपको असफलता मिल रही है और सडनली आपको प्रैक्टिस करने से रिवार्ड मिल जा रहा है, यानी कि जो आप चाहते थे उस चीज़ में आप सक्सेसफुल हो गए। तो इस तरीके से जो पनिशमेंट और रिवार्ड है इस चीज़ को भी ये एम्फोसाइज करती है। तो मुझे लगता है दोस्तों कि आपको thorndyke की थ्योरी बहुत ही बढ़िया तरीके से समझ आ गई होगी और काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, और आप इस थ्योरी में इस चीज़ को एक्सपीरियंस कर सकते हैं कि ये थ्योरी जो है लॉ ऑफ एफर्ट को दिखा रहा है, यानी कि प्रभाव के नियम को दिखा रहा है, तत्परता का नियम यानी लॉ ऑफ रेडीनेस को, यानी कि जो प्राणी है वो बिल्कुल रेडी है, तत्पर है अपने काम को अचीव करने के लिए। अभ्यास का नियम लॉ ऑफ एक्सरसाइज, यानी कि कंटिन्यू अभ्यास करना है। तो ये तीन कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो हैं, जो छोटी सी लॉ हम कह सकते हैं, लर्निंग लॉ प्रभाव का नियम, तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम, ये सब कुछ इस थ्योरी ने अपने अंदर लिया हुआ है। तो I hope आपको थ्योरी बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट टाइम फिर से हम एक जो चाइल्ड साइकोलॉजी है उससे रिलेट करते हुए एक थ्योरी लेकर आएंगे। बस आप अपना सपोर्ट बना के रखिए। So here is the end of this lecture. Thank you so much for your support. और दोस्तों, मेरे लेक्चर की PDF आपको study glows के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो आप जाके हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए। और हाँ, लेक्चर को मेरे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।